दुनिया में कोई अमीर है तो कोई गरीब, ये बात बतानी ज़रूरी नहीं है। फिर आप सोच रहे होंगे कि हम आपको ये बात क्यों बता रहे हैं। दरअसल कोरोना महामारी ने इस दुनिया में आय की असमानता को और बढ़ा दिया है। नमस्कार, आप देख रहे हैं Amar Ujala डॉट कॉम और आपके साथ मैं हूं सौरभ। अभी तक आपने यही सुना होगा कि कोरोना की मार सब पर पड़ी है, बड़े उद्योगपतियों से लेकर मजदूर तक। लेकिन ये जानकारी बिल्कुल गलत है। ये बात हम नहीं कह रहे, बल्कि एक रिपोर्ट कह रही है। oxfam ने कहा कि corona virus महामारी के चलते लगाए गए Lockdown के दौरान भारतीय अरबपतियों की संपत्ति करीब 35 फीसदी बढ़ गई, जबकि इस दौरान करोड़ों लोगों के लिए आजीविका का संकट पैदा हो गया। oxfam की रिपोर्ट इन इक्वालिटी में कहा गया कि मार्च 2020 के बाद भारत में 100 अरबपतियों की संपत्ति में 12 लाख करोड़ से ज्यादा यानी बारह लाख सत्तानवे हजार आठ सौ बाईस करोड़ रुपए की बढ़ोतरी हुई है। बेशक आप इस बात को सुनकर चौंक गए होंगे। oxfam की रिपोर्ट के मुताबिक अगर इतनी बड़ी राशि का वितरण अगर देश के 13.8 करोड़ सबसे गरीब लोगों में किया जाए तो जानते हैं हर व्यक्ति के खाते में कितना पैसा आएगा? चौरानवे हजार पैंतालीस रुपए। असमानता का वायरस यानी इनइक्वालिटी वायरस टाइटल की इस रिपोर्ट में कहा गया कि Lockdown के दौरान भारत के अरबपतियों की संपत्ति में जहां इजाफा हुआ, वहीं कई गरीब परिवारों की आमदनी घटी। सिर्फ अप्रैल 2020 में ही हर घंटे करीब 1.7 लाख लोगों की नौकरी चली गई। रिपोर्ट में आय की असमानता का जिक्र करते हुए बताया गया कि महामारी के दौरान mukesh ambani को एक घंटे में जितनी आमदनी हुई उतनी कमाई करने में एक मजदूर को 10,000 साल लग जाएंगे। रिपोर्ट के अनुसार 18 मार्च से 31 दिसंबर 2020 के दौरान दुनिया के 10 शीर्ष अरबपतियों की संपत्ति में 540 अरब डॉलर का इजाफा हुआ है। ऐसा अनुमान है कि इस दौरान कम से कम 20 करोड़ से 50 करोड़ लोग गरीब हो गए। Corona virus ने दुनिया में मौजूद आय में असमानता को बढ़ा दिया। इसका शिक्षा, स्वास्थ्य और एक बेहतर जीवन जीने के अधिकारों पर और गहरा प्रभाव पड़ा है। oxfam के मुख्य कार्यकारी अधिकारी अमिताभ बेहर ने कहा कि इस रिपोर्ट से साफ पता चलता है कि अन्यायपूर्ण आर्थिक व्यवस्था से कैसे सबसे बड़े आर्थिक संकट के दौरान सबसे धनी लोगों ने बहुत ज्यादा संपत्ति अर्जित की, जबकि करोड़ों लोग बेहद मुश्किल से गुजर बसर कर रहे हैं।
डाउनलोड करें अमर उजाला ऐप और पाएं खबरें लगातार।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप फेसबुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।